Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. आज का टॉपिक है स्टूडेंट्स, आज मैं आपको लूम के बारे में पढ़ाऊंगी। लूम जिसे आप लोग हिंदी में करघा बोलते हैं, ठीक है। और स्टूडेंट्स जो भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं वो भी ध्यान से सुनेंगे। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपको हर एक चीज़ को हिंदी में भी एक्सप्लेन कर सकूँ और इंग्लिश में भी आपको एक्सप्लेन कर सकूँ, ठीक है। तो लूम जिसे आप करघा बोलते हैं, आज की वीडियो में आप करघे के बारे में जानेंगे, करघे के प्रकार के बारे में जानेंगे और करघे के टाइप्स जिसको आप बोलते हैं, इसके अलावा करघे के भाग के बारे में आप जानेंगे। भाग मतलब parts of a loom, clear है। तो ये वीडियो जो है स्पेशली करघे के ऊपर बनाई है मैंने, क्योंकि जब हम टेक्सटाइल की बात करते हैं स्टूडेंट, तो टेक्सटाइल्स में हम जानते हैं कि हमारे पास जो सबसे बेसिक यूनिट होती है आपके टेक्सटाइल की सबसे छोटी यूनिट जिसे आप बोलते हैं वो क्या होती है, आपके रेशा होती है, फाइबर होती है या तंतु होती है। फाइबर्स चाहे वो आपको प्राणी जगत से मिले, फाइबर्स चाहे वो आपको वनस्पति जगत से मिले, फाइबर्स चाहे वो आपके सिंथेटिक फाइबर्स हों, संश्लेषित फाइबर्स हों जो कि मैनमेड ने खुद बनाए हुए हों, मैन के द्वारा, मनुष्य के द्वारा, कोई भी फाइबर हो, उससे पहले तो आप धागा बनाते हैं, सूत बनाते हैं, मतलब यान बनाते हैं, ठीक है। अब जब हम धागे का प्रयोग करके, जैसे कल हमने यान काउंट पढ़ा था, तो यान काउंट में हमने क्या लेने गए थे, हम मार्केट से धागा लेने गए थे ना। हमने धागा लेना सीखा कि अगर हम मैन्युफैक्चरर के पास जाते हैं तो हम उससे कितने टेक्स का यान लेके आते हैं, कितने डेनियर का यान लेके आते हैं, या अगर हम इनडायरेक्ट सिस्टम की बात करते हैं तो हम कितने एनी का यान लेकर के आते हैं, है ना। तो आपने फिक्स लेंथ सिस्टम पढ़ा, फिक्स वेट सिस्टम पढ़ा। अब उसके बाद उस धागे का प्रयोग करके हम क्या बनाते हैं, वस्त्र बनाते हैं, ठीक है। क्या बनाते हैं, वस्त्र बनाते हैं, फैब्रिक बनाते हैं। तो ये जो करघा है जो आपके बेसिकली या इम्पोर्टेंट आप जाने तो वस्त्र निर्माण के लिए जिस मशीन की हमें आवश्यकता होती है उसे हम लूम कहते हैं या उसे हम करघा कहते हैं, जैसे आपको इमेज में दिखाई दे रहा है जो आपके थंबनेल में लगा है, ठीक है। करघा क्या है, करघा क्या होता है, वस्त्र निर्माण के लिए, फैब्रिक कंस्ट्रक्शन के लिए हमें जिस मशीन की आवश्यकता होती है, ठीक है, उसे हम करघा बोलते हैं। क्लियर है स्टूडेंट? तो इसी करघे के बारे में आप आज पढ़ेंगे, इस करघे के प्रकार क्या क्या हैं, इस करघे के जो है भाग मतलब पार्ट्स क्या क्या हैं। So let's start the topic student. सबसे पहले आप देखेंगे Types of loom. अब हिंदी मीडियम वाले हिंदी में लिखेंगे क्योंकि मैं एक एक जो टर्म मैंने लिखी है उसको मैं हिंदी में भी बता रही हूँ, ठीक है। Types of loom की बात है, मतलब सबसे पहले आप करघे के प्रकार के बारे में जानेंगे, करघे कितने प्रकार के होते हैं। बेसिकली करघे जो हैं आपके वो तीन प्रकार के होते हैं स्टूडेंट्स। कौन कौन से होते हैं, जिसमें सबसे पहला आपके आता है Conventional loom. Conventional loom को आप हिंदी में बोलते हैं पारंपरिक लूम या परंपरागत करघे। वह परंपरागत करघे जो सबसे पहले जिनका निर्माण हुआ, सबसे पहले जो करघे आपके सामने आए, सबसे पहले जो लूम्स बनाए गए, उन्हें हम वस्त्र बनाने के लिए जिन करघों का सबसे पहले निर्माण हुआ, ठीक है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, परंपरागत करघा या आपके Conventional loom बोलते हैं।
क्यों हम इसको परंपरागत बोलते हैं? क्योंकि पहले आपके हाथ या पैरों से चलाए जाने वाले करघों का प्रयोग करते थे, जिन्हें आप क्या बोलते थे? हथ करघा बोलते थे या हैंडलूम बोलते थे। तो कन्वेंशनल लूम वह लूम्स होते हैं स्टूडेंट, परंपरागत लूम या परंपरागत करघा आपके वह करघा होता है जो वस्त्र निर्माण के लिए सबसे पहले सामने आए या जिनका प्रयोग वस्त्र निर्माण करने के लिए सबसे पहले किया गया, उन्हें हम ट्रेडिशनल या कन्वेंशनल या परंपरागत करघा बोलते हैं। अब ये कितने प्रकार के होते हैं परंपरागत करघे? तो आपके हैंडलूम होता है, हैंडलूम मतलब हथकरघा होता है जो आपके हाथ से चलता था, पैरों से चलता था। आपने देखा होगा इसमें कोई भी इलेक्ट्रिक पार्ट नहीं होता, मतलब किसी भी तरीके से इसमें इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का प्रयोग नहीं होता, कोई ऐसी मशीन नहीं होती। अभी मैं इमेजेस भी दिखाऊंगी आपको, यहाँ पर सिर्फ आप समझ लीजिए और लिखते भी चलिएगा। तो परंपरागत जो आपके करघे हैं वो कौन कौन से हो सकते हैं? हाथ से, पैर से चलने वाला करघा जिसे आप हैंडलूम बोलते हैं। इसके अलावा आपके प्लेन लूम होता था जिस पर केवल और केवल आप प्लेन फैब्रिक बना सकते थे, मतलब सादा बुनावट कर सकते थे, सादी बुनाई कर सकते थे, वो करघा होता था। ठीक है, उस अब फिर धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे मॉडर्नाइजेशन हुआ, मतलब आधुनिकता आई, इंसान को समझ आई, उसने बिजली का प्रयोग किया, उसने कई सारी मशीनें बनाई, तो वो आपके हो जाते हैं नॉन कन्वेंशनल लूम, जिसे आप बोलेंगे गैर परंपरागत करघा। ठीक है, इसे आप गैर परंपरागत करघा भी बोल सकते हैं, आप इसको आधुनिक करघा भी बोल सकते हैं, आप इसको स्वचालित करघा भी बोल सकते हैं। इंग्लिश मीडियम में इसको नॉन कन्वेंशनल लूम बोलेंगे, इसके अलावा आप इसको मॉडर्न लूम बोल सकते हैं, आप इसको ऑटोमेटिक लूम बोल सकते हैं। ये वह करघे हैं, या आप बोल सकते हैं ये वस्त्र निर्माण के वह करघे हैं जिसमें आपके जो परंपरागत करघे थे उनकी कमियों को पूरा किया गया और जो है आपके ऐसे आधुनिक करघों का निर्माण किया गया जिसमें इलेक्ट्रिसिटी का भी यूज हो सकता है और विभिन्न विभिन्न प्रकार के हम डिजाइन बना सकते हैं। ठीक है, इसलिए हम नॉन कन्वेंशनल लूम को आपके मॉडर्न लूम भी बोलते हैं, मतलब आधुनिक करघा भी बोलते हैं, और क्या बोल सकते हैं इसको हम ऑटोमेटिक लूम भी बोलते हैं। मतलब ये टोटली बिजली से चलेंगे, इलेक्ट्रिसिटी से चलेंगे, इसमें इंसान को अपने हाथ पर चलाने की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे करघे किस कैटेगरी में आ जाते हैं आपके? नॉन कन्वेंशनल लूम या गैर परंपरागत, आप इसको करघा बोलिए या आप इसको आधुनिक करघा भी बोल सकते हैं, आप इसको स्वचालित मतलब ऑटोमेटिक करघा भी बोल सकते हैं, ऑटोमेटिक लूम भी बोल सकते हैं। इसके भी टाइप्स मैं अभी आपको आगे बताऊंगी कौन कौन से होते हैं। एक आपके होते हैं स्पेशल लूम, मतलब विशेष प्रकार के करघे जिस पर आपके विशेष प्रकार की बुनावट की जाती है, बुनाई की जाती है, मतलब एक विशेष प्रकार का आपके फैब्रिक बुना जाता है, उसको हम स्पेशल लूम बोलते हैं। जैसे आपके आप एग्जाम्पल ले लीजिए, गॉज एंड लीनो बुनाई आपने सुनी होगी, लीनो लूम आपने पढ़ा है, लीनो वीव आपने पढ़ा है, उसको गॉज बुनाई भी बोलते हैं, जिसका आपने सुना है आठ आकार के ऐसे करके एट नंबर का जो है उसमें बुनाई दिखाई देती है। तो उसके लिए स्पेशल टाइप का ऑफ लूम होता है, उसको हम गॉज एंड लीनो करघा बोलते हैं, लूम बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैं टाइप्स अभी आपको आगे बताती हूँ। सबसे पहले आपको ये तीन बेसिक टाइप समझ लेने हैं कि Conventional loom kya hai भाई, पारंपरिक करघे हैं जिनका सबसे पहले प्रयोग किया गया वस्त्र निर्माण के लिए, जिन करघों का प्रयोग किया गया, जो मनुष्य अपने हाथ पैर से चलाता था, आपने देखा है, आप आराम से वीडियोस देख सकते हैं, इमेजेस देख सकते हैं हथकरघे की, वीडियोस भी देख सकते हैं यूट्यूब पे जाकर के कि कितने ईजिली मतलब कैसे वो लोग जो है फैब्रिक बनाते थे पहले, ठीक है। नॉन कन्वेंशनल की अगर हम बात करें तो ये गैर परंपरागत है, मतलब क्या हो गया, थोड़ी आधुनिकता आ गई। आधुनिकता से क्या हुआ, इसमें आधुनिक करघे आ गए, नई नई मशीन्स का जो है इसमें उपयोग किया जाने लगा, इसलिए हम इसको ऑटोमेटिक भी बोलते हैं क्योंकि इसमें मनुष्य का कोई काम ही नहीं रह गया, सारा काम बिजली से हो रहा है, मशीनें कर रही हैं, इसलिए हम इसको नॉन कन्वेंशनल करघा या नॉन कन्वेंशनल लूम या गैर परंपरागत करघा बोलते हैं, ठीक। स्पेशल लूम वो कैटेगरी होती है जिसमें किसी विशिष्ट प्रकार का हम ऐसे करघे का यूज करते हैं जो किसी विशेष प्रकार के ही फैब्रिक का या वस्त्र का निर्माण करता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, आपके स्पेशल लूम बोलते हैं। क्लियर हो गया सबको, तीनों टाइप्स क्लियर हो गए। तो सबसे पहले आपके देखेंगे हम Conventional loom, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है कि देखिए किस तरीके से ये जो व्यक्ति हैं ये हाथ और पैर के द्वारा आपने देखा होगा शटल को जो है लेफ्ट टू राइट, फिर राइट से लेफ्ट जो है शटल को निकालते हैं। अब आप शटल वटल सब जानते हैं, हम आगे इसके बारे में पढ़ेंगे भी, लेकिन आप दिमाग में रखिए कि जो हाथ और पैरों से जो करघा चलाया जा रहा है या जिसके द्वारा वस्त्र बनाया जा रहा है उसको हम परंपरागत क्यों बोलते हैं, क्योंकि सबसे पहले इन्हीं का जो है निर्माण हुआ, सबसे पहले यही बनाए गए, ठीक। अगर हम बात करें आपके नॉन कन्वेंशनल लूम की, तो आपने मॉडर्न जो है लूम्स देखे होंगे या आपने मॉडर्न वीव का नाम सुना होगा, जैसे आपके डॉबी वीव सुना है आपने, जैकार्ड वीव सुना है। तो डॉबी वीव कैसे बनती थी, तो डॉबी लूम होता था। ये है आपके स्टूडेंट्स, ये डॉबी लूम है। इसका प्रयोग करके इस करघे में जो है स्पेशली आपके एक डॉबी अटैचमेंट लगाया जाता था, जिसको आप बर्ड आई व्यू भी बोलते हैं, जिसको आप ज्यामितीय डिजाइन भी बोलते हैं कि ज्यामितीय डिजाइन या चिड़िया के आंख जैसा दृश्य अगर इस करघे पे बनाया जाता है तो वैसा वस्त्र हमको दिखाई देता है, क्योंकि इसमें स्पेशली हम डॉबी अटैचमेंट लगाते हैं। तो ये डॉबी करघा हो गया। डॉबी करघा जो है आपके मॉडर्न लूम्स में आ गया। धीरे धीरे आधुनिकता आ रही है, आदमी धीरे धीरे नई मशीन्स का यूज कर रहा है, ठीक है। जिसका एक एग्जाम्पल आपके और है जैकार्ड लूम। तो जैकार्ड लूम से जो वस्त्र बनता है वो जैकार्ड वस्त्र कहलाता है। इसमें बड़े बड़े डिजाइन के फैब्रिक बनाए जाते हैं। आपके जो ब्रोकेड है वो जैकार्ड के द्वारा बनाया जाता है, जैकार्ड लूम के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। तो ये आपके जैकार्ड लूम हो गया, जिसकी खोज भी आपके 1801 में फ्रांस के वैज्ञानिक थे जैकार्ड, उन्होंने की थी। तो ये सब आप जानते हैं। तो ये करघे किस में आ जाएंगे, आपके मॉडर्न लूम में आ जाएंगे, क्योंकि धीरे धीरे इसमें क्या हो रहा है, आधुनिकता आ रही है, ठीक। फिर और आधुनिकता आई लोगों में, इतनी आधुनिकता आ गई कि अब किसी भी प्रकार के मतलब मशीन्स ही जो है वो सारे के सारे आपके फैब्रिक कंस्ट्रक्शंस में हैं, डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी से, बिजली से चल रही हैं, मनुष्य की जरूरत ही नहीं रहेगी। तो इसमें आपके इनको आप शटललेस जो है शटल लेस लूम भी बोल सकते हैं। शटल लेस लूम मतलब इसमें शटल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने जैसे हैंड लूम में देखा होगा कि शटल को जो है वो एक हाथ से पहले लेफ्ट से राइट, फिर राइट से लेफ्ट, फिर लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट भेजते थे ताकि जो बाने का धागा है वो वहाँ पर वो छोड़ के चली आती थी। अब ऐसे लूम्स आ गए, इतने जो है मॉडर्न लूम या इतने आप कह सकते हैं एडवांस या ऑटोमेटिक लूम आ गए कि इसमें जो वेफ्ट यान है उसकी फिलिंग के लिए शटल की भी आवश्यकता नहीं रह गई। मशीन्स ही कुछ ऐसा करती हैं कि उसमें जो है आपके वेफ्ट यान जिसे आप बाने का धागा कहते हैं वो उसमें भरता चला जाता है, तानों के धागों के साथ इंटरलेस होता चला जाता है, गुथता चला जाता है। तो इसके एग्जांपल्स हैं आपके air jet loom, water jet loom, rapier loom, missile और प्रोजेक्टिव लूम। अब एयर जेट लूम में आपके एयर प्रेशर का यूज करते हैं, वाटर जेट में आपके वाटर जेट का यूज करते हैं, रेपियर लूम जो है ये आपके प्लास्टिक टाइप का, इसमें प्लास्टिक टेप का यूज करते हैं आपके जो बाने के धागे हैं उसको भरने के लिए। और मिसाइल और प्रोजेक्टिव लूम में आप स्टील के मेटल प्रोजेक्शन का यूज करते हैं। इस ये ऐसे मतलब मशीनें होती हैं, ऐसे करघे होते हैं जो फुली ऑटोमेटिक होते हैं, बिल्कुल ऑटोमेटिक, बिल्कुल स्वचालित, एकदम न्यू मॉडर्न आपके करघे आप इन्हें बोल सकते हैं, ठीक है। और ये शटल लेस भी बोले जाते हैं। ये चारों करघे आपके शटल लेस, मतलब इसमें शटल की आवश्यकता नहीं होती है बाने का धागा भेजने के लिए। देखिए इसके आप इमेजेस देखिए, ये इमेजेस हैं इसके नॉन कन्वेंशनल लूम में। ये आपके एयर जेट लूम है, ये वाला ये आपके एयर जेट लूम है, और ये जो दूसरा वाला है आपके ये वाटर जेट लूम है। आई होप आपको पिक्चर बिल्कुल क्लियर और साफ दिखाई दे रही होगी। ये एयर जेट लूम है, ये फर्स्ट वाला ब्लू वाला ये एयर जेट लूम है, और ये जो है ये दूसरी जो इमेज है ये आपके वाटर जेट लूम है। तो ये ऐसे करघे थे, बिल्कुल फुली ऑटोमेटिक है, आज भी आपके आधुनिक तरीके से यूज किए जाते हैं फैब्रिक के कंस्ट्रक्शन में, वस्त्र के निर्माण में। और इनमें कहीं भी ऐसे मतलब स्पेशली शटल जो होती थी उसका नहीं प्रयोग करते हैं ये अपने, इसलिए इसको शटललेस लूम भी आप बोल सकते हैं। ये मशीन्स के द्वारा ही इसमें जो है वस्त्र का निर्माण होता है, मतलब मशीन ही इसमें वेफ्ट यार्न्स को फिल करती है। तो समझ में आया, आपने दो कैटेगरीज पढ़ी। आपने नॉन कन्वेंशनल लूम में पहले आपने मॉडर्न मॉडर्न लूम्स में डॉबी लूम को जाना, जैकार्ड लूम को जाना, फिर और मॉडर्नाइजेशन हुआ धीरे धीरे, तो उसमें आपने air jet loom, water jet loom, rapier loom, इसके अलावा आपने मिसाइल और प्रोजेक्टिव लूम को जाना। और ये सारे ही टाइप आपके किसके हैं, नॉन कन्वेंशनल लूम के, मतलब ये आधुनिक आपके करघे हैं या गैर परंपरागत करघे हैं, जिसमें विभिन्न विभिन्न मशीनों का यूज करके, विभिन्न विभिन्न अलग अलग इक्विपमेंट्स का यूज करके, अलग से लगा करके या पूरा करघा ही बदल करके वस्त्र का निर्माण किया गया, ठीक। इसके बाद आपके आते हैं students special looms. Special loom मैंने बताया जो विशेष प्रकार का वस्त्र बनाने के लिए जिन करघे का यूज होता है, कुछ ऐसे वस्त्र होते हैं जो बिल्कुल विशेष प्रकार के होते हैं, जिसमें आपके सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है गॉज एंड लीनो लूम का। इससे आपके गॉज और लीनो बुनाई का जो वस्त्र है वो निर्मित होता है। इसके अलावा शॉर्ट लूम हो गया, इसके अलावा आपके पाइल लूम हो गया। जो आपके पाइल के वस्त्र होते हैं उसको बनाने के लिए भी आपके स्पेशल टाइप का करघा होता है, उसको पाइल करघा ही बोलते हैं, ठीक है। पाइल क्या होता है, आपने अपने टॉवल पर देखा होगा इस तरीके से जो लूप्स होते हैं, वो धागे जो होते हैं वो ऊपर को निकले हुए होते हैं। अगर इसको काट देते हैं तो आपके वेलवेट बन जाता है। आपने कट पाइल, अनकट पाइल ये सब तो पढ़ा होगा ना।
और फिर आता है आपके ब्रॉड लूम। तो ये चार कैटेगरीज आपकी किसमें आ जाती हैं, स्पेशल टाइप ऑफ लूम में आ जाती हैं। क्लियर हो गया, समझ में आ गया स्टूडेंट्स आपको? पहले तो टाइप समझ में आ गया, प्रकार समझ में आ गया करघे के। करघे के मुख्य तीन प्रकार हैं। तीन प्रकार के करघे हमको देखने के लिए मिलते हैं। एक तो परंपरागत करघे जो कि भाई सबसे पहले से हमने देखे या सबसे पहले आपके चलते थे, जिसमें मनुष्य अपने हाथ पैर के द्वारा जो है करघा चलाता था, उसमें शटल को भी अपने हाथ से भेजता था, रीढ़ को भी अपने हाथ से खींचता था, ठीक है। फिर धीरे धीरे आधुनिकता आई तो डॉबी आपके करघा आया, जैकार्ड करघा आया। इसके बाद आपके और आधुनिकता आई तो आपके ऐसे करघे आ गए हैं जो बिल्कुल स्वचालित हैं, ऑटोमेटिक हैं, एकदम मॉडर्न हैं, उसमें किसी भी प्रकार की मानव की तो जरूरत ही नहीं है, सिर्फ आपके जो मशीन्स हैं वो पूरा का पूरा फैब्रिक कंस्ट्रक्ट करके दे देती हैं। तो अब हम बात करेंगे स्टूडेंट लूम की, जो बेसिक नॉर्मल लूम है जो कि आपके बुक्स में भी है और जिससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये बेसिक हम करघे की बात कर रहे हैं एकदम, ये कोई भी हम एयर जेट या वाटर जेट करघे की बात नहीं कर रहे हैं, ये हम सिंपल एक करघे की बात कर रहे हैं कि भाई करघे के कौन कौन से मुख्य भाग होते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि करघे में एक आपके होता है क्लॉथ रोल, या इसको आप वॉप बीम भी बोल, सॉरी वॉप बीम, एक आपके वॉप बीम होता है, ये यहाँ से है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट है। तो वॉप बीम होता है, वॉप बीम मतलब जिसको आप बोल सकते हैं जिसपे आपके ताने के धागे, वॉप का मतलब क्या होता है, जो लंबाईवत लंबवत जो धागे होते हैं उन्हें हम ताने के धागे भी बोलते हैं। अब हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स देखिए ताने को वॉप बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि आजकल एग्जामिनर बहुत स्मार्ट है, वो आपको जरूरी नहीं है कि हिंदी में ताना लिख के दें, वो वहां पे वॉप भी लिख के दे सकते हैं, ठीक है। जैसे इंग्लिश में वॉप लिख सकते हैं, उसको हिंदी में भी वो वॉप लिख के दे सकते हैं। तो वॉप यार्न्स होते क्या है, बस आपको इतना पता होना चाहिए कि जो ताने के धागे होते हैं वो एक, एक सिलेंडर, एक सिलेंडर क्या एक रॉड टाइप की होती है, ऐसे एक रॉड जैसी होती है, उसके दोनों साइड ऐसे करके गोल गोल चक्के जैसे लगे होते हैं और इस पे जो है वो धागे आपके लपेट दिए जाते हैं। जो ताने के धागे हैं वो लपेट दिए जाते हैं क्योंकि क्या करना है, वस्त्र का निर्माण करना है, ठीक है। और ये धीरे धीरे आपके जो है ये आगे बढ़ते रहते हैं। अब क्या लगा होता है, सबसे पहले आपने पढ़ लिया कि वॉप बीम होता है जिसके ऊपर ताने के धागे या वॉप यार्न्स लपेटे हुए होते हैं और एकदम यूनिफॉर्मली स्ट्रक्चर से ये लपेटे हुए होते हैं। फिर आगे आप चलते हैं तो आगे आप देखते हैं दो फ्रेम लगे होते हैं। ये जो दो फ्रेम होते हैं स्टूडेंट्स, ये जो दो फ्रेम होते हैं स्टूडेंट्स, ये दोनों फ्रेम जो होते हैं इन्हें आप हार्नेस बोलते हैं। ये लकड़ी के भी हो सकते हैं या आपके मेटल के, स्टील के भी हो सकते हैं। और ये हार्नेस क्या करते हैं, ये जो दो फ्रेम है, ये जो हार्नेस है, ये क्या करते हैं, ये जो आपके ताने के धागे आ रहे हैं, वॉप यार्न्स आ रहे हैं, इनको दो भाग में डिवाइड कर देते हैं। क्यों दो भाग में डिवाइड कर देते हैं? क्योंकि इसी के बीच में से आपके शटल गुजरती है और वो वेफ्ट का धाना मतलब बाने का जो धागा है उसको छोड़ती हुई आगे बढ़ती है, ठीक है। इसलिए ये दोनों क्या करते हैं, इसको आधे वॉप यार्न्स को ऊपर उठा लेता है, एक आधे वॉप यार्न्स को नीचे कर लेता है। तो ये हार्नेस करता है। हार्नेस में जो आप ये देख रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर होता है, ये जो ये नीडल्स जैसी लगी हुई हैं स्टूडेंट्स, इन्हें आप हेडल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हेल्ड बोल सकते हैं या हेडल्स बोल सकते हैं। ये एक नीडल होती हैं, सुइयां जैसी होती हैं और इनमें सुइयों में आपके काज बना होता है, या जिसे आप बोल सकते हैं क्या बोल सकते हैं आप, गैप बोल सकते हैं, कुछ भी छेद बोल सकते हैं, जिसमें से आपके जो वॉप के यार्न्स हैं वो गुजरते हैं, ठीक है। और ये नीडल जिस फ्रेम पे लगी होती हैं, ये जो हेडल्स हैं आपके हेल्ड्स हैं, ये जिस फ्रेम पे लगे होते हैं, ये हेल्ड वायर, ये जो वायर्स हैं ये जिस फ्रेम पे लगे होते हैं, ये फ्रेम आपके क्या कहलाता है, हार्नेस कहलाता है। क्या कहलाता है, हार्नेस कहलाता है। और हार्नेस कितने होते हैं आपके, मतलब कितने फ्रेम लगे होते हैं करघे पे, तो दो हार्नेस लगे होते हैं। इन दोनों का काम क्या होता है, जो आपके वॉप यार्न्स आ रहे हैं, जो आपके ताने के धागे आ रहे हैं, उन्हें दो भाग में ही क्या कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं। मतलब आधों को ऊपर उठा लेते हैं, आधों को नीचे उठा लेते हैं, क्योंकि इनके बीच में से ही आपके क्या जाएगा, शटल जाएगी। तो ये तो आपको पता है, इतना आप समझते हैं। तीसरा जो आपके मुख्य काम करता है वो करती है आपके ये है रीड। रीड क्या है, रीड एक आपने देखा ऐसे कंघे जैसा स्ट्रक्चर होता है, ये रीड कंघे की तरह स्ट्रक्चर होता है। ये क्या करता है, ये आपके बीटअप का काम करता है। बीटअप मतलब जो धागा छोड़ के जाती है शटल, जो बाने का धागा छोड़ के जाती है शटल, उसको ताने के धागे से क्या करता है, मिला देता है, या आपके बुकिश लैंग्वेज में बोले तो उसमें ठोक देता है, उसमें बीट कर देता है, ठीक है। तो वॉप यार्न्स में वेफ्ट यार्न्स को मिलाने का काम कौन करता है आपके, ये रीड करती है, जिसका आप सिंपल समझेंगे कि एक कंघे के जैसे कंघे नुमा स्ट्रक्चर होता है। ये देखिए यहाँ पर है। तो अब क्या होता है, ये जो शटल है ये आपके लेफ्ट टू राइट जाती है, फिर राइट टू लेफ्ट आती है, और जब ये जाती है तो ये देखिए क्या करती जा रही है, ये धागा आपके छोड़ते हुए जा रही है, ठीक है। पहले ये यहाँ से आपके इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन जाती है तो ये धागा छोड़ती है, ये रीड आगे बढ़ता है और ये धागे को किस में लपेट देता है, आपके वॉप यार्न्स के साथ उसको ठोक देता है या उसमें बीटअप कर देता है, वॉप यार्न्स में मिला देता है। तो ये काम रीड करता है। तो इस और शटल क्या करती है, शटल जो है आपके बाने के धागे इसमें भरे होते हैं। एक बार शटल को भी देख लेते हैं, इस तरीके की शटल होती है, ठीक है। और इसमें ये जो आ, बीच में जो स्ट्रक्चर है इसको पर्न बोलते हैं, और इसी में जो है आपके जो बाने के धागे हैं वो आपके लपेटे हुए रहते हैं, भरे हुए होते हैं, और इसी को चेंज करते हैं। जब बाने का धागा खत्म हो जाता है तो दूसरा लगा दिया जाता है पर्न इसमें, और फिर क्या होता है, शटल अपना काम करती रहती है। तो हथकरघे जो हैं आप देखेंगे, जो आपके हैंडलूम्स हैं, जो आपके ट्रेडिशनल या जो परंपरागत करघे हैं, उसमें इसका यूज़ करते थे आराम से, और एक हाथ से उसको भेजा जाता था, फिर दूसरी साइड से निकाला जाता था, और रीड्स के थ्रू, रीड जो होती हैं ये रीड के थ्रू आपके धागों को वॉप यार्न्स में मिला दिया जाता था, वेफ्ट यार्न्स को। तो ये करघा है, ये आपके करघे के मुख्य भाग है। तो कौन कौन से करघे के मुख्य भाग है, हाँ, और इसके बाद आपके लास्ट भाग आता है क्लॉथ बीम, या इसको आप क्लॉथ रोल भी बोल सकते हैं। अब ये जो कपड़ा आपके बनता जा रहा है, क्लॉथ जो फैब्रिक कंस्ट्रक्ट होता जा रहा है, ये भी एक आपके रोलर पर या रॉड पर लपेटता जाता है, लपेटता जाता है, जिसको आप क्या बोलते हैं, क्लॉथ बीम बोलिए या क्लॉथ रोल बोलिए, ठीक है। तो आपके कितने मुख्य भाग हो गए, पहले तो वॉप बीम होता है, वॉप बीम जिसपे आपके ताने के धागे जो हैं, वॉप यार्न्स जो हैं वो लपेटे हुए होते हैं। फिर ये वॉप यार्न्स आपके आगे बढ़ते हैं, ये किसमें से गुजरते हैं, ये आपके जो है हार्नेस में जो आपके सुइयां नीडल्स लगी होती हैं, जिन्हें आप हेल्ड बोलते हैं या हेल्ड वायर बोलते हैं, उसमें से ये निकलते हैं, ठीक है। ये दो होते हैं, मुख्य दो फ्रेम होते हैं हार्नेस, और ये क्या करते हैं, ये ताने के धागों को आधा आधा बांट लेते हैं, मतलब ऊपर नीचे कर देते हैं, आधा धागों को ऊपर ले जाते हैं, आधे धागे को नीचे ले जाते हैं, और बार बार ये प्रोसेस ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती रहती है, जिससे क्या होता है, आपके फैब्रिक बनता है। फिर इसके आगे क्या लगा होता है, इसके आगे आपके लगा होता है रीड। रीड एक कंघे के जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि क्या करता है, वॉप यार्न्स में वेफ्ट यार्न्स को मिला देता है। वेफ्ट मतलब बाने का धागा कौन छोड़ता है, आपके बाने के धागे भरे होते हैं आपके शटल में। शटल जो है वो आपके left to right and right to left जो है मूव करती रहती है, और वो बाने का धागा उसमें बीच में छोड़ती चली आती है, उसको मिलाने का काम आपके रीड कर देता है। और फिर आगे एक आपके क्लॉथ बीम लगा होता है जिसपे ये जो वस्त्र बनता जा रहा है ये लपेटता जाता है। बस यहीं पर आपके जो है वस्त्र निर्माण होता है, ये करघे के द्वारा आपके वस्त्र निर्माण होता है। अब इस ये जो करघा है इसमें बहुत सारे मोशंस क्रिएट होते हैं स्टूडेंट, जो कि आपने पढ़ी होगी वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया भी, जिसे आप बोलते हैं, जिसे आप बोलते हैं शेडिंग बनना, एक शेड बनता है, फिर पिकिंग होती है, फिर बीटअप होता है, फिर लेटअप होता है, फिर टेकअप टेकिंग अप होता है। तो ये एक प्रोसेस भी है, बुनाई प्रक्रिया को इसकी प्रोसेस भी बोलते हैं। इसके अलावा इसे मोशंस भी बोलते हैं वीविंग के, मतलब बुनाई के मोशंस जो करघा प्रोड्यूस करता है, जो करघे के द्वारा बनते हैं मोशंस। तो इनकी बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि वो अलग टॉपिक है। अभी हमने सिर्फ इतना जाना कि करघा क्या होता है, जो वस्त्र निर्माण के लिए जो मशीन यूज की जाती है धागे के द्वारा, जिसपे आपके वस्त्र बनाया जाता है धागों का प्रयोग करके, ताने और बाने का धागे का प्रयोग करके, by the interlacement of yarn, ठीक है, interlacement of warp and weft yarn. जब उनकी इंटरलेसिंग करते हैं, उन्हें आपस में गूंथ देते हैं, आई थिंक इंटरलेसिंग को गूंथना बोलते हैं हिंदी में। तो जब इंटरलेसिंग कर देते हैं आप ताने और बाने के धागों की, तो जो मशीन इसमें हेल्प करती है उसे हम करघा बोलते हैं। ये कई प्रकार के हैं करघे भाई, जो परंपरागत करघे हैं जो बहुत पुराने से चले आ रहे हैं, गैर परंपरागत जो कि आपके नए हैं, आधुनिक हैं, ऑटोमेटिक आप इसको बोल सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस के करघे इसमें, मतलब डिज़ाइन ये प्रोड्यूस करते हैं ये करघे, जैसे हम जैकार्ड की बात कर चुके हैं, जैकार्ड की बात कर चुके हैं, हम डॉबी की बात कर चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा आपके स्पेशल लूम होते हैं जो कि एक विशेष प्रकार की बुनाई के लिए ही बनाए जाते हैं, जैसे हम लीनो गॉस बुनाई की बात कर चुके हैं या लीनो गॉस लूम की बात कर चुके हैं, ठीक है। आपने सारी इमेजेस भी देखी, आपको समझ में अभी आया होगा स्टूडेंट्स। और करघे के भाग जो हैं वो भी आपने स्पेशली पढ़ लिए, कौन कौन से करघे के भाग होते हैं। एक वॉप बीम होता है जिसमें आपके ताने के धागे लपेटे हुए होते हैं, वॉप यार्न्स लपेटे हुए होते हैं, ये वॉप यार्न्स आगे बढ़ते हैं, इनको दो भाग में डिवाइड करते हैं आपके हार्नेस। हार्नेस जो कि एक फ्रेम है, लकड़ी का भी हो सकता है, मेटल का भी हो सकता है। इन हार्नेस में क्या लगा होता है, इन हार्नेस में ऐसी सुइयां, ऐसी नीडल्स लगी होती हैं जिन्हें आपके हेल्ड बोलते हैं, ठीक है, हेल्ड वायर बोलते हैं। ये हेल्ड क्या करते हैं, इनमें छेद होता है, नीडल्स की तरह होती हैं, और इनमें से आपके जो वॉप यार्न्स है वो गुजारे जाते हैं, ठीक है। तो एक नीचे ले जाता है आपके फ्रेम और एक फ्रेम धागों को, वॉप यार्न्स को ऊपर ले जाता है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इसमें से ही आपके शटल गुजरती है।
फिर उसके आगे आपके लगी होती है रीड। रीड एक कंघेनुमा स्ट्रक्चर होता है, अभी हमने देखा, जो कि सिंपल क्या करता है, आपके जो शटल जो धागा छोड़ रही है, जो बाने का धागा छोड़ रही है, बाने के धागे आपके शटल पे भरे होते हैं और शटल के थ्रू ही जो है वो बाने का धागा आपके छोड़ा जाता है, मतलब वेफ्ट यार्न्स को छोड़ा जाता है। तो वेफ्ट यार्न्स को जो छोड़ रही है उसको वॉप यार्न्स में मिलाना, ठोंकना, बीटअप करना, ये काम आपके रीड करता है। शटल जिसको हम जान चुके हैं, जिसमें आपके बाने के धागे लपेटे हुए होते हैं और जो कि आपके एक साइड से दूसरे साइड मूव करती है, फिर दूसरे साइड से पहली वाली साइड में आ जाती है और धागे को छोड़ती जाती है। Left to right and right to left ये मूव करती है। क्लियर है स्टूडेंट? और जो लास्ट में आपके जो मुख्य भाग होता है करघे का, वो क्या होता है, क्लॉथ बीम होता है, जिसको आप क्लॉथ रोल भी बोल सकते हैं, जिसपे आपके जो वस्त्र बन रहा है, जो वस्त्र जिस आपके बीम पे लपेट रहा है बन करके, उसको हम क्लॉथ बीम बोलते हैं। स्टूडेंट्स आई होप आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। मुझे पता है आपने सबने पढ़ा हुआ भी है, जिन्होंने अगर नहीं पढ़ा है तो उनका रिवीजन भी हो गया, जिन्होंने पढ़ा है उनका रिवीजन भी हो गया, जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनको पहली बार में समझ में भी आई थिंक आ गया होगा, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको समझ में नहीं आए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया स्टूडेंट्स तो इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा स्टूडेंट्स। और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आप लोग का कमेंट पढ़ूंगी और मैं पूरा ट्राई करूंगी कि मैं ऐसा कुछ फॉर्म कर सकूं जहां पर आपके डाउट्स को क्लियर कर सकूं। लेकिन तब तक आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिए, चैनल को लाइक ज़रूर कर दिया करिए स्टूडेंट्स, सब्सक्राइब कर दिया करिए, शेयर कर दिया करिए। Thank you so much guys. Next video मिलेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Bye bye students and always support women empowerment. Bye.